राधे कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जवाब में राधे कृष्णा कमेंट में ज़रूर लिखिए। एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel spiritual source में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जानकारियां शेयर कर रही हूं बुद्ध पूर्णिमा के बारे में। बुद्ध पूर्णिमा क्यों मनाई जाती है और कैसे मनाई जाती है, संपूर्ण जानकारी आपको वीडियो में दे रही हूं। जुड़े रहिए वीडियो के अंत तक और जानिए कि budh purnima क्यों और कैसे मनाई जाती है। बुद्ध जयंती, बुद्ध पूर्णिमा, वैशाख या हनुमत सूरी बौद्ध धर्म में आस्था रखने वाले का यह एक प्रमुख त्योहार है। बुद्ध पूर्णिमा बौद्ध धर्म के अनुयायियों के लिए सबसे बड़ा त्योहार होता है। इसको बुद्ध जयंती के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार वैशाख माह की पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है, इसलिए इसे वैशाख पूर्णिमा भी कहा जाता है। यह गौतम बुद्ध की जयंती है। भगवान बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति और महापरिनिर्वाण ये तीनों एक ही दिन हुआ था, यानी कि वैशाख पूर्णिमा के दिन ये तीनों कार्य संपन्न हुए थे। आइए जानते हैं बौद्ध धर्म के लोग कैसे मनाते हैं बुद्ध जयंती। बौद्ध धर्म के मानने वाले बुद्ध पूर्णिमा को संपूर्ण विश्व में बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। हिंदुओं के लिए बुद्ध भगवान विष्णु के नौवें अवतार माने जाते हैं, अतः हिंदुओं के लिए भी यह दिन पवित्र माना जाता है। इस दिन अनेक प्रकार के समारोह आयोजित किए जाते हैं। बुद्ध पूर्णिमा के दिन सभी बौद्ध घरों में दीपक जलाए जाते हैं और फूलों से घरों को सजाया जाता है। धर्म ग्रंथों का निरंतर पाठ किया जाता है। बुद्ध पूर्णिमा के दिन दान, पुण्य और धर्म कर्म के अनेक कार्यों को संपन्न करते हैं। इस दिन मिष्ठान, सत्तू, जलपात्र, वस्त्र दान करने तथा पितरों का तर्पण करने से बहुत पुण्य की प्राप्ति होती है। बुद्ध जयंती वैशाख पूर्णिमा को मनाया जाता है। पूर्णिमा के दिन ही भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण समारोह भी मनाया जाता है। बुद्ध पूर्णिमा के दिन ही 563 ईस्वी पूर्व में महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी भारत यानी कि आज जो नेपाल में है वहां पर हुआ था। इस पूर्णिमा के दिन ही 80 वर्ष की आयु में देवरिया जिले के कुशीनगर में निर्वाण महात्मा बुद्ध ने प्राप्त किया था। भगवान बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति यानी उनको जो बुद्धत्व मिला था और महापरिनिर्वाण, ये तीनों एक ही दिन यानी वैशाख पूर्णिमा के दिन ही हुए थे। ऐसा किसी अन्य महापुरुष के साथ आज तक नहीं हुआ है। अपने मानवतावादी एवं विज्ञानवादी बौद्ध धर्म दर्शन से महात्मा बुद्ध दुनिया के सबसे महान पुरुष हैं। इसी दिन महात्मा बुद्ध को बुद्धत्व की प्राप्ति हुई थी। आज बौद्ध धर्म को मानने वाले विश्व में करोड़ों लोग इस दिन को बड़ी ही धूमधाम से मनाते हैं। हिंदुओं के लिए महात्मा बुद्ध विष्णु के नौवें अवतार हैं, अतः हिंदुओं के लिए भी यह दिन एक पवित्र दिन के रूप में माना जाता है। यह त्योहार भारत, चीन, Nepal, Singapore, Vietnam, Thailand, Japan, Cambodia, Malaysia, Sri Lanka, Myanmar, Indonesia, Pakistan तथा विदेशी देशों धाम से मनाया जाता है। श्रीलंका व अन्य दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में इस दिन को वैशाख उत्सव के रूप में मनाते हैं। वैशाख शब्द से ही निकला हुआ एक शब्द है। इस दिन बौद्ध धर्म को मानने वाले के घरों में दीपक जलाए जाते हैं और फूलों से घरों को सजाते हैं। विश्व भर से बौद्ध धर्म के अनुयायी बोध गया आते हैं और प्रार्थनाएं करते हैं। इस दिन बौद्ध धर्म ग्रंथों का पाठ किया जाता है। घरों व घरों में बुद्ध की मूर्ति पर फल फूल चढ़ाए जाते हैं और दीपक जलाकर पूजा की जाती है। बोधि वृक्ष की भी पूजा की जाती है। उसकी शाखाओं को हार व रंगीन पताकाओं से सजाया जाता है। वृक्ष के आसपास दीपक जलाकर इसकी जड़ों में दूध व सुगंधित पानी डाला जाता है। इस पूर्णिमा के दिन किए गए अच्छे कार्यों से पुण्य की प्राप्ति होती है। पिंजरों से पक्षियों को मुक्त करते हैं व गरीबों को भोजन और वस्त्र दान दिए जाते हैं। बुद्ध के ही बिहार स्थित बोधगया नामक स्थान हिंदू व बौद्ध धर्मावलंबियों के लिए पवित्र तीर्थ स्थान है। महात्मा बुद्ध का जन्म जब हुआ था उसके बाद उनका नाम सिद्धार्थ रखा गया। गृह त्याग के पश्चात सिद्धार्थ सत्य की खोज के लिए 7 वर्षों तक वन में भटकते रहे। यहाँ उन्होंने कठोर तप किया और अंततः वैशाख पूर्णिमा के दिन बोधगया में बोधि वृक्ष के नीचे उन्हें बुद्धत्व ज्ञान की प्राप्ति हुई। तभी से यह दिन budh purnima के रूप में जाना जाता है। budh purnima के अवसर पर बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली कुशीनगर में स्थित महापरिनिर्वाण विहार पर एक माह का मेला आयोजित होता है। यद्यपि यह तीर्थ गौतम बुद्ध से संबंधित है, लेकिन आसपास के क्षेत्र में हिंदू धर्म के लोगों की संख्या ज्यादा होने के कारण यहाँ के विहारों में पूजा अर्चना करने में वे भी बड़ी श्रद्धा से आते हैं। इस विहार का महत्व बुद्ध के महापरिनिर्वाण से है। यह एक ऐसा त्योहार है जिसे हिंदू और बौद्ध दोनों धर्म के अनुयायी बड़े ही उत्साह के साथ मनाते हैं। मान्यता है कि इसी दिन बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध ने जन्म लिया।
गौतम बुद्ध के जन्मोत्सव के कारण बुद्ध पूर्णिमा को बुद्ध जयंती और वैशाख उत्सव के रूप में भी मनाते हैं। मान्यता है कि इसी दिन उनको बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसी दिन निर्वाण दिवस भी मनाया जाता है। कहते हैं कि बुद्ध पूर्णिमा के दिन किया गया स्नान कई जन्मों के पापों का नाश करता है। महात्मा बुद्ध ने कहा था, जैसे मोमबत्ती बिना आग के नहीं जल सकती, ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी आध्यात्मिक जीवन के बिना नहीं रह सकता। इसलिए हम सभी को आध्यात्म की तरफ अवश्य ध्यान देना चाहिए। आइए जानते हैं बौद्ध पूर्णिमा के दिन हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सूरज उगने से पहले उठकर घर की साफ सफाई करें, गंगा में स्नान करें और फिर सादे पानी से नहाकर गंगा जल का घर में छिड़काव करें। घर के मंदिर में विष्णु जी का दीपक जलाकर पूजा करें। घरों को फूलों से सजाएं। घर के मुख्य द्वार पर हल्दी, रोली और कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं और गंगा जल छिड़कें। बोधि वृक्ष के आसपास दीपक जलाएं और उसकी जड़ों में दूध विसर्जित कर फूल चढ़ाएं। गरीबों को भोजन और कपड़े दान करें। अगर आपके घर में कोई पक्षी हो तो आज के दिन उसे आजाद कर दें। रोशनी ढलने के बाद उगते हुए चंद्रमा को जल अर्पित करें। आपको बुद्ध पूर्णिमा पर कुछ विशेष बातों का ध्यान भी रखना चाहिए। इस दिन क्या नहीं करना चाहिए। बुद्ध पूर्णिमा के दिन मांस मदिरा का बिल्कुल भी सेवन ना करें। घर में किसी भी तरह का कलह ना करें। किसी को भी अपशब्द ना कहें और झूठ बोलने से बचें। महात्मा बुद्ध पूरे विश्व में शांति का संदेश देते हैं। हर जगह शांति का माहौल बनाए रखना ही हमारा उद्देश्य होना चाहिए। आप सभी को Spiritual Source चैनल की ओर से बुद्ध पूर्णिमा की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो आपको हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने भी रिश्तेदारों दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही रोचक और लाभकारी जानकारियों के लिए जुड़े रहिए आप अपने इस YouTube channel spiritual source के साथ और अपना प्यार और सपोर्ट हमें देते रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और रोचक जानकारी के साथ।